सत्यम शिवम सुंदरम दोस्तों जब भी ये प्यारा सा संगीत हमारे कानों में गुंचता है तो हमारे जहन में असी के दशक की ब्यूटिफुल अदाकारा जीनत अमान की छवी आजाती है जिनके बोल्ड अंदाज ने उस दशक में बॉलिवुड में खूब कोहराम मचा रखा था यही वज़ा थी कि उस दोर में इनकी फिल्मों को देखने के लिए लंबी-लंबी कतारे लगा करती थी भले ही आज इंडॉस्ट्री से दूर हो चुकी हो पर आज भी इनकी वो नजाकत, भरी अदाएं, दुर्शकों की दिलों में जिन्दा है लेकिन दोस्तों अगर आप ये सोच रहे हैं कि असी के दशक में खूब पॉपलेरिटी हांसल करने वाली अभिनेतरी जीनत अमान की सफलता के पीछे सिर्फ और सिर्फ अभिनेतरी जीनत अमान का ही हाथ है तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं बल्कि इनको इस मुकाम तक पहुचाने में बोलेवुड अभिनेताओं का बहुत बड़ा योगदान रहा है जिनके साथ इन्होंने फिल्मों में काम करके ना सिर्फ पॉपुलारिटी हासल की बल्कि रात और रात अपनी किस्मत भी पलट डाली तो आखरकार कौन से हैं वो अभिनेता जो इनके लिए इतने लखी सावित हुए और इनके साथ काम करके इनकी किस्मत ही बदल दी देर ना करते हुए जल्दी से जानते हैं उन्ही अभिनेताओं के बारे में कंबर एक देवानंद जी हाँ इस लिस्ट में जीनत अमान की किस्मत को चमकाने में जिस अभिनेता का सबसे बड़ा योगदान है वो कोई और नहीं बलकि 70 से लेकर 80 के दशक में राज कर चुके अभिनेता देवानंद हैं जिनकी लोग प्रियता से तो सभी भली भाती परिचित हैं कि अभिनेता देवानंद अपने दौर की कितनी बड़ी हस्ती थे जिनके साथ उस दौर में जो भी अभिनेतरी काम करती थी उसकी किसमत आराम से बुलंदियों पर पहुँच जाती थी और ऐसा ही हुआ अभिनेतरी जीनत अमान के साथ जब इन्होंने इनके साथ हरे राम हरे कृष्णा फिल्म में काम किया जहां इनकी जोड़ी को इनके साथ इतना जादा पसंद किया गया कि ये काफी पॉपुलर हो गई थी जब बात हो रही हो अभिनेतरी जीनत अमान की किसमत को बदलने वाले अभिनेताओं के बारे में तो उसमें अभिनेता शशी कपूर का नाम ना आए तो सरासर ना इंसाफी होगी अब आप ये सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या कर दिया अभिनेता शशी कपूर ने तो आपको बता दें कि जब अभिनेतरी अपने struggling period से गुजर रही थी तो उनके पास कोई भी फिल्मों के लिए proposal लेकर नहीं आ रहा था तो उसी दोरान जिस शक्स ने इनकी मदद की थी वो कोई और नहीं बलकि अभिनेता शशी कपूर थे जिन्होंने इन्हें अपनी फिल्म सत्यम शिवम सुन्दरम में प्रोड्यूसर से कहकर फिल्म में कास्ट करवाया था यही वज़ा है कि आज इन्हें इस जबरदस्त फिल्म और इसके गाने के लिए खोव याद किया जाता है जी हाँ अभिनेता देवानंद और शशी कपूर की तरह अभिनेता अमिता बच्चन के साथ भी काम करके जीनत अमान की किसमत सवरी है और वो इस तरह क्योंकि अमिता बच्चन के साथ इन्होंने डॉन फिल्म में काम किया था जहां इनके बीच की प्यारी सी केमिस्ट्री और जोडी दर्शकों को इतनी भागई थी कि दर्शक इन्हें हर वक्त अमिताब बच्चन के साथ फिल्म में देखना चाहते थे और दर्शकों की इसी डिमांड की वजह से अमिताब बच्चन के साथ दग्रेट गामलर, लावारिस, पुकार और महान जैसी कई फिल्मों में काम करने का मौका मिला इस लिस्ट की आखरी कड़ी में अभिनेतरी जीनत अमान की किस्मत को बदलने में अभिनेता धर्मेंदर का भी बड़ा योगतान है और वो इसलिए क्योंकि अगर अभिनेतरी जीनत अमान ने जिस अभिनेता के साथ सबसे ज़ादा काम किया है तो वो कोई और नहीं बलकि अभिनेता धर्मेंद्र है इनके साथ इनकी जोड़ी एक फिल्म में नहीं बलकि धरम वीर सहित 14 फिल्मों में देखने को मिली थी जिससे आप अंदाजा खुद ही लगा सकते हैं कि उस दोर में इन दोनों की जोड़ी को लेकर दर्शकों के बीच कितनी excitement देखने को मिलती थी तभी तो इन 14 फिल्मों में इन्हें इनके साथ काम करके खुब popularity हासिल हुई तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि वाकई जीनत अमान की किस्मत को बदलने में इन अभी नेताओं का बहुत बड़ा योगदान है तो आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथी बॉलेवोड इंडॉस्ट्री से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले